हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास के अंदर। हम यहाँ पे जो कवर करने वाले हैं ये हमारा टॉपिक मृदा विज्ञान या आप जो है मिट्टी के बारे में यहाँ पे जो है कवर करेंगे। ये मिट्टी से रिलेटेड जो टॉपिक है यहाँ पे आपका कोई भी एग्जाम हो, टीजीटी हो, पीजीटी हो या आपका जूनियर टीचर हो, उसमें देखिएगा कम से कम दो क्वेश्चन आपके फिक्स है। ये ऐसे टॉपिक है, यहाँ से कोई भी परीक्षा हो एक क्वेश्चन तो आना ही आना है इसमें, ठीक है। बहुत अच्छे से देखेगा और मैंने कोशिश की है कि आपका कोई भी जो है मिट्टी से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो इसी में से आ जाएगा इसमें, ठीक है। ध्यान से देखिएगा और मैप को अच्छे से देखिएगा इसमें, क्योंकि मैप अगर आपने एक बार समझ लिया तो आपके लिए मिट्टी वाला टॉपिक बिल्कुल जो है आसान हो जाएगा पूरा। चलिए, तो यहाँ पे आपने देखा ये मैप आपका, तो आपको स्टेट की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है आप सभी को। देखिएगा सबसे पहले देख लेते हैं आपका ये जो एरिया है, आपको पता है यहाँ पे जम्मू है, यहाँ पे लद्दाख है, यहाँ पे आपका पंजाब, यहाँ पे हरियाणा और यहाँ पे आपका जो है हिमाचल है, यहाँ पे उत्तराखंड है। तो आपको पता है कि ये जो क्षेत्र आता है ये पर्वतीय आ, मतलब के अंतर्गत आता है। कौन सी मिट्टी होती है यहाँ पे? पर्वतीय मिट्टी होती है यहाँ पे। आप देख सकते हैं इसमें जम्मू कश्मीर वाला जो है आपका क्षेत्र है, यहाँ पे लद्दाख वाला, हिमाचल वाला, पश्च और सॉरी आपका उत्तराखंड वाला। तो यहाँ पे पहाड़ी है, तो ये पर्वत है आपका। तो यहाँ पे कौन सी मिट्टी मिलेगी? पर्वतीय मिट्टी आपकी। और यहाँ पे देखिएगा ये जो क्षेत्र है ये भी आपका ऊंचाई वाला है, तो यहाँ पे भी आपकी पर्वतीय मिट्टी। जो यहाँ पे आपका अरुणाचल के अंदर देखिएगा ये डाफला मेरी अबोर मिश्मी जो पटकाई, यहाँ पे क्या है, ये पहाड़ियाँ है आपकी। तो यहाँ पे ये जनजाति भी पहाड़ी भी है, तो यहाँ पे कौन सी मिट्टी मिलेगी? पर्वतीय मिट्टी मिलेगी। तो आप आसानी से बता सकते हो। इसके बाद देखिएगा आपको पता है कि यहाँ पे आपका यूपी है और यहाँ पे आपका जो है ये आपका एमपी है और यहाँ पे आपका गुजरात है। तो कह सकते हैं कि मरुस्थलीय जो मिट्टी मिलेगी वो आपका राजस्थान में मिलेगी। और यूपी का कौन सा हिस्सा है, ये आपका पश्चिमी यूपी और आपका उत्तरी एमपी और आपका उत्तरी गुजरात में कौन सी मिट्टी मिलती है, मरुस्थलीय मिट्टी मिलती है, ठीक है। चलिए इसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं आपका जो काली मिट्टी का क्षेत्र है। काली मिट्टी का जो क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र है आपका, ये काली मिट्टी का पूरा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा राज्य आ जाएगा, यहाँ पे गुजरात आ जाएगा, यहाँ पे कौन सा महाराष्ट्र है, यहाँ पे आपका एमपी है और यहाँ पे आपका जो है ये जो निचला हिस्सा आ जाता है ये आपका, ये कर्नाटक वगैरह सारा का सारा आ जाएगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी मिट्टी मिलेगी आपको, कर्नाटक के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, गुजरात के अंदर मिलेगी काली मिट्टी, या इसको कपासी मिट्टी कहते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाए कि काली मिट्टी किस पठार में मिलती है, तो जो दक्कन का पठार है उसमें काली मिट्टी मिलती है, दक्कन के पठार में आपका, ठीक है। या इसको कहते हैं प्रायद्वीप का पठार भी कहते हैं। चलिए हो गया ये आपका।
इसके बाद देख लेते हैं आपका जलोढ़ मिट्टी के बारे में। यहाँ पे इसको मैप को थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूँ इसको, ठीक है, क्वालिटी बढ़ा लेना इसमें। तो यहाँ पे ये जो क्षेत्र है ना, देखिएगा ये जो क्षेत्र है ये पूरा कौन सा क्षेत्र है, यह है जलोढ़ मिट्टी का। भारत के सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पर जो मिट्टी मिलती है वो मिलती है जलोढ़ मिट्टी। बाकी यहाँ पे भी आपकी कुछ जलोढ़ मिलती है थोड़ी सी। तो यहाँ पे कौन कौन सा क्षेत्र आ जाएगा, यानी कि आपका दक्षिणी राजस्थान भी आ जाएगा, यहाँ पे आपका उत्तराखंड आ जाएगा, और यहाँ पे यूपी आ जाएगा, बिहार आ जाएगा, ये सारा का सारा। और यहाँ पे आपका जैसे बंगाल है, उड़ीसा है, और यहाँ पे जो तमिलनाडु का जो क्षेत्र है, ये सारा का सारा जलोढ़ में आ जाएगा ये आपका, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लेते हैं आपका लेटराइट मिट्टी से बहुत क्वेश्चन आते हैं आपके टीजीटी में भी आपका। ये देखिएगा ये क्या है, ये पूर्व साइड है आपकी भारत की, ये पश्चिमी साइड है, तो ये हो जाएगा पश्चिमी घाट। अगर आपसे पूछे कि पश्चिमी घाट पे कौन सी मिट्टी मिलती है तो मिलती है लेटेराइट मिट्टी आपकी। या आपसे पूछे कि आपका यहाँ पे कौन सा जो क्षेत्र है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन का क्षेत्र है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या है वर्षा ज़्यादा मात्रा में होती है आपकी, यहीं से मानसून जो उठता है ना तो यहीं पे जो है वर्षा ज़्यादा होती, इसलिए यहाँ पे जो है लेटराइट <coughs> मिट्टी मिलती है आपकी, ठीक है। सॉरी, सब सर्वाधिक जो है वन वनस्पति मिलते हैं यहाँ पे। अगर आपसे पूछे कि लेटराइट मिट्टी और कहाँ पे मिलती है, जहाँ पे वर्षा ज़्यादा होती है, यानी कि आपका जो मेघालय वाला क्षेत्र है वहाँ पे भी मिलती है। अभी एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था, ऑप्शन देके कि सर्वाधिक जो आपकी लेटराइट मिट्टी मिलेगी उसमें अलग अलग क्षेत्र दिए थे आपके, जम्मू कश्मीर, पंजाब, तमिलनाडु और आपका मेघालय। तो मेघालय क्षेत्र में क्यों? क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा वर्षा होती है, लीचिंग प्रक्रिया आपकी तो वहीं पे ही आपकी मिलेगी आपकी। तो यहाँ पे आपका जो मेघालय वाला जो क्षेत्र है सर्वाधिक वर्षा वाला, यहाँ पे आपकी लेटराइट मिट्टी मिलती है, ठीक है। तो इसमें आपके राज्य कौन कौन से आ सकते हैं, तो आप कह सकते हो कि इसमें जो है दक्षिणी महाराष्ट्र भी आ जाएगा, यहाँ पे आपका गोवा आ जाएगा, कर्नाटक आ जाएगा, केरल आ जाएगा, ये सारा का सारा क्षेत्र आ जाएगा इसमें आपका लेटराइट मिट्टी के अंतर्गत आपका। तो हमने कौन सी मिट्टी देखी, पर्वतीय मिट्टी, मरुस्थलीय, जलोढ़, काली, लेटराइट हो गया। अब देख लेते हैं यहाँ पे लाल मिट्टी का क्षेत्र, यहाँ पे लाल मिट्टी का क्षेत्र ये है आपका। तो लाल मिट्टी का जो क्षेत्र है ये आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे आपका झारखंड है, छत्तीसगढ़ है आपका, ठीक है, और ये आ जाएगा आप, आपका इसमें आंध्र प्रदेश वगैरह, तेलंगाना, ये सारा का सारा क्षेत्र आ जाएगा इसमें लाल मिट्टी में आपका, ठीक है। जहाँ पे खनन ज़्यादा होता है वहाँ पे आपकी लाल मिट्टी पाई जाती है। तो ये हो गया आपका मैप से अच्छे से। अब आपके बहुत सारे क्वेश्चन आसानी से बन जाएंगे आगे चल के। चलिए अब देख लेते हैं भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। आई सी ए आर के द्वारा, ये भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र है, ठीक है। तो इसके अनुसार भारत की मिट्टी को आठ भागों में बांटा गया है। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। अब देख लेते हैं यहाँ पे आपका भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पे है, तो ये आपका भोपाल में है। कहाँ पे है? भोपाल के अंदर है। अब यहाँ पे जो मिट्टी है, अब देखो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा भारत में सर्वाधिक मिट्टी कौन सी है, तो यहाँ पे एक कोड है जला काले, ठीक है। तो यहाँ पे सर्वाधिक मिट्टी जलोढ़, नंबर दो पे आपकी लाल, नंबर तीन पे काली आ जाएगी, नंबर चार पे आपकी जो है लेटराइट आ जाएगी। आपका क्रम भी पूछा जा सकता है, ये पूछा जा सकता है कौन सी मिट्टी ज़्यादा मिलती है आपकी भारत में, ठीक है। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं आपका जलोढ़ मिट्टी के बारे में। तो यहाँ पे जैसे इतनी सारी चीज़ें हैं, ये ना कर, ये भी आप करोगे, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा कोड लिखा होगा, उससे आप पूरा समझ जाओगे। तो यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी देखिएगा कहाँ पाई जाती है, जहाँ बाढ़ आती है। यही जो जलोढ़ मिट्टी जो होती है ये नदियों द्वारा जो बहाकर रेत लाया जाता है, उससे जो है जलोढ़ मिट्टी का निर्माण होता है, ठीक है। तो इस, इसका जो अन्य नाम है वो आपका काप मिट्टी है, कछारी मिट्टी है, दोमट मिट्टी है, रेतीली मिट्टी है। ये कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, एक खा, आपकी खादर और एक आपकी बांगर। खादर होती है खाद वाली, यानी कि उपजाऊ होती है। विश्व की सर्वाधिक अगर आपसे उपजाऊ पूछे तो ये हो जाएगी आपकी खादर मिट्टी। और जो आपकी कंकड़ पत्थर वाली होती है, अनुपजाऊ होती है, वो होती है आपकी बांगर मिट्टी। तो आपने देखा जलोढ़ मिट्टी जहाँ पे बाढ़ आती है, तो बाढ़ ये आपका जो है नदियाँ जो ऊपर से आती वो भी तो एक काट के लाती है ना उसको, जो कंकरीले पथरी पत्थर वगैरह और बहुत सारी चीज़ों को बहा कर लाती है कंकड़ पत्थर को, ठीक है। चलिए इसके अलावा यहाँ पे तैंतालीस परसेंट होने के कारण इसका प्रथम स्थान है और भारत में इसका जो प्रथम स्थान है आपका, ठीक है, सर्वाधिक जलोढ़ मिलती है। और यह है यूपी उत्तरी विशाल मैदान, ठीक है। उत्तरी विशाल मैदान का मतलब क्या है यहाँ पे, तो यहाँ पे ये जो क्षेत्र है ना, ये आपका, ये क्या है, ये जलोढ़ मिट्टी वाला है। और ये भी आपका जो क्षेत्र था ये भी आपका जलोढ़ वाला था। तो आपने देखा कहाँ पे ज़्यादा मिलती है, उत्तरी विशाल मैदान में सर्वाधिक मिलती है। इसका निर्माण कैसे होता है, निर्माण आप इसको देख लीजिएगा, क्वालिटी बढ़ा के थोड़ा सा। निर्माण होता है नदियों द्वारा पर्वतों को काटकर बहाकर लाई गई अवसाद के कारण जो है ये इस मिट्टी का निर्माण होता है। कितने प्रकार की? दो प्रकार की, खादर और आपकी बांगर। और यहाँ पे देख सकते हैं कि खनिजों की दृष्टि से क्या होता है, निर्धन होता है। आपने देखा कि आपका देखो खनिज की दृष्टि से निर्धन क्यों, क्योंकि यहाँ पे आपका उत्तर प्रदेश हो गया और आपका बिहार हो गया, यहाँ पे खनिज तो है नहीं ज़्यादा। आपकी उत्तराखंड हो गया, यहाँ पे खनिज थोड़ा ही ना ज़्यादा है। खनिज तो आपके झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा यहाँ पे मिलते हैं आपके।
ठीक है, चलिए तो होगी जलोढ़ मिट्टी। उसके बाद देख लेते हैं आपकी लेटराइट मिट्टी आपकी। अब लेटराइट मिट्टी के लिए एक छोटा सा कोड है बस आपका, जहां पे खनन होता है वहीं पे आपकी लाल मिट्टी ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। लाल है तो ये आपका जो है आयरन ऑक्साइड के कारण ये लाल होती है। अब जहां पे खनन होता है तो खनन कहाँ पे होता है, तो खनन आप समझ सकते हो कि खनन जो होता है आप समझ जाओगे कि छत्तीसगढ़ में खनन होता है खनिजों का, झारखंड में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है चिकनी और रेतीली को मिला के क्या बनती है, लाल मिट्टी बनती है। अट्ठारह परसेंट होने के कारण जो है दूसरा स्थान है भारत में इसका, और दक्षिण भारत में मिलती है। आपने देखा तमिलनाडु का जो क्षेत्र है वहाँ पे लाल मिट्टी मिलती है, ठीक है। और इसका जो निर्माण है ये रवेदार अग्नेय चट्टान के कारण ये जो है तैयार हुई है, रूपांतरित चट्टानों द्वारा, अपक्षय के कारण। और उपजाऊ कैसी होती है लाल मिट्टी, देखो जलोढ़ मिट्टी उपजाऊ होती है, ठीक है। ये जो लाल मिट्टी होती है वो अनुपजाऊ होती है, तो ये क्या होती है, उपजाऊ कम होती है। अब उपजाऊ कैसे बनाएंगे इसको भाई, जो अनुपजाऊ होगी तो उसको कैसे उपजाऊ बना सकते हैं आप, खाद डाल के। तो यहाँ पे यूरिया और जो है चूना मिला के इसमें जो है इसको उपजाऊ बना सकते हैं। क्या क्या उगाते हैं इसमें, मोटे अनाज और आपका दलहन और आपका तिलहन। यहाँ पे वर्षा कैसी होती है, वर्षा तो कम होती है यहाँ पे। आपने देखा वर्षा कहाँ पे ज़्यादा होती है, अगर भारत की बात करें तो देखो लाल मिट्टी कहाँ पे मिलती है, इस क्षेत्र में मिलती है आपकी, आपका झारखंड, छत्तीसगढ़, ये आपका, ठीक है। और वर्षा ज़्यादा कहाँ पे होती है, या तो होती है आपके पश्चिमी तट पर, या होती है आपके मेघालय क्षेत्र में आपका, ठीक है। तो इसके एक एक जो ये पॉइंट है ना, ये एग्जाम में पूछे गए हैं पहले आपके, ठीक है। सूखने पे कैसी हो जाती है, सूखने पे इसका जो रंग है वो पीला हो जाता है, और ऊपरी जो परत होती है वो लाल और निचली जो परत होती है वो पीली होती है इसकी। चलिएगा अब देख लेते हैं काली मिट्टी से, तो भरमार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। काली मिट्टी का कोड, काली मिट्टी आपको वैसे पता है आपका कहाँ पे मिलती है, तो काली मिट्टी आप जो मिलती है यहाँ पे मिलती है। ये आपका जो क्षेत्र है ना, ये, ये काली मिट्टी का है, दक्कन का पठार जो है आपका, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, एमपी हो गया, कर्नाटक हो गया, ये सारा का सारा जो क्षेत्र है काली मिट्टी का है। काली मिट्टी, कपासी मिट्टी या इसको कहते हैं रेंगुड़ मिट्टी आपकी, ठीक है। तो ये क्या है आपका, लावा ज्वालामुखी विस्फोट के कारण जो है ये काली मिट्टी का निर्माण हुआ है। और काली मिट्टी में आपकी पेट्रोलियम मिलने की उम्मीद है। अगर आपसे पूछे कि किस मिट्टी में पेट्रोलियम मिलने की उम्मीद है तो आप कहोगे काली मिट्टी, ठीक है। देखिएगा काली मिट्टी में पेट्रोलियम मिलने की उम्मीद, आपने देखा है गुजरात का जो क्षेत्र है आपका, महाराष्ट्र का क्षेत्र है, वो आपका पेट्रोलियम वाला है। तो इसको जो है चरनोजम मिट्टी भी कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इसको करेला मिट्टी भी कहते हैं। और ये दक्कन पठार में जो है दक्कन के पठार में मिलती है आपकी, इसको जुती हुई मिट्टी कहते हैं। तो यहाँ पे जो काली मिट्टी होती है, अब ये देखिएगा जो होती है धूप निकलने पे ये जैसे सूखती है तो इसमें जो है मोटी मोटी जो है दरारें पड़ जाती है, इसलिए ऐसा लगता है जैसे ये जो जो मिट्टी है वो जोत दी गई हो, है ना। चलिए, रेंगुड़ मिट्टी, कपासी मिट्टी, और इसका जो तीसरा स्थान है सोलह पॉइंट छः परसेंट जो लगभग है वो पाई जाती है भारत में। तीसरा स्थान है, विदर्भ क्षेत्र में मिलती है। विदर्भ कहाँ है आपका? महाराष्ट्र में आपका, ठीक है। और दरारी उद्भवन भी होता है इसका, उद्भेदन है ना, क्योंकि दरार पड़ जाती है इसमें। ज्वालामुखी विस्फोट के कारण भी ये तैयार हुई है। इसका निर्माण कैसे हुआ? बैसाल्ट चट्टानों द्वारा हुआ, लावा निकलने से हुआ है। और ये जो चिकनी है, क्यों होती है चिकनी? क्योंकि इसके अंदर खनिज तत्वों की अधिकता होती है और बहुत ज़्यादा ये जो है अच्छी भी मानी जाती है काली मिट्टी। और इसमें जो है आर्द्रता या नमी ग्रहण करने की क्षमता अधिक होती है काली मिट्टी के अंदर। आपने देखा है गर्मियों के मौसम में छतरी क्यों लगाते हैं? क्योंकि जो प्रकाश है ना, वो जो गर्मी आती है, जैसे ही आप काला छाता लगाओगे अंदर प्रकाश नहीं आएगा, ठीक है। अंदर प्रकाश नहीं आएगा तो क्या होगा, उसमें आपको जो गर्मी है उसका एहसास नहीं होगा, रोक लेगा उसको प्रकाश को, ठीक है। इसीलिए ऐसी ही काली मिट्टी है, ऊपर अगर प्रकाश भी आएगा ऊपर की सूख जाएगी, लेकिन जैसे ही आप नीचे खोद के देखोगे उसको तो उसके अंदर आपको आर्द्रता मिलेगी, थोड़ा जो है नमी मिलेगी उसमें आपका। कम सिंचाई की आवश्यकता किसमें होती है? काली मिट्टी में होती है। कहाँ पे मिलती है? गुजरात में, महाराष्ट्र में आपका। कपासी मिट्टी का उत्पत्ति स्थल किसको कहते हैं? महाराष्ट्र को कहते हैं। हो गया जला काले, यानी कि लेटराइट बची है यहाँ पे। लेटराइट देख लीजिएगा, लेटराइट के लिए एक कोड है, जहां पे ज्यादा वर्षा होती है या ज्यादा तापमान होता है, तो जहां पे ज्यादा वर्षा होती है, इसका मतलब ये है कि आप इसको समझ गए आसानी से। जहां पे ज्यादा वर्षा होती है, ये आपका जो पश्चिमी तट है ना, ये आपका ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वाला जो है क्षेत्र है आपका यहाँ पे, क्योंकि मानसून यहीं से तो उठता है यहाँ पे, और यहाँ पे वर्षा करता है ज़्यादा। और जैसे एक ये अरब सागर से जो उठता है आपका दक्षिणी और पश्चिमी मानसून, इस एक शाखा इधर को जाती है और दूसरी शाखा यहाँ को जाती है और इधर को जाके यहाँ पे घुस जाती है भारत के अंदर। कहाँ पे? यहाँ पे जो पहाड़ियाँ है मेघालय के अंदर, उनसे टकराती है और वहाँ पे फंस के जो है ये आपका जो मानसून है वो ज़्यादा वर्षा करता है मेघालय के अंदर, ठीक है। और मेघालय में भी आपके दो स्थान है, चेरापूंजी और मौसिनराम आपका। पहले चेरापूंजी होता था लेकिन अब मौसिनराम में जो है सर्वाधिक वर्षा होती है, ठीक है। ये आपका लोह ऑक्साइड भी मिलता है इसके अंदर। और ये आपका जो है निक्षालन द्वारा या लीचिंग प्रक्रिया होती है। लीचिंग प्रक्रिया क्या आपने, आप देखो जैसे कहीं पे मिट्टी के अंदर कंकड़ पत्थर है थोड़े से और मिट्टी भी है वहाँ पे। अगर आप पानी बहुत ऊपर से डाल दोगे तो क्या होगा, वो जो रेत होगा एक साइड भग जाएगा, साइड साइड भग जाएगा, वहाँ पे क्या बचेगा, रेत रेत बचेगा, उसको कहते हैं लीचिंग प्रक्रिया, ठीक है। ऐसे यही होता है, सर्वाधिक वर्षा होगी तो ये सिलिका युक्त जो है आपका यहाँ पे पदार्थ जो है वो पानी से अलग हो जाते हैं आपके यहाँ पे। कमी किसकी होती है, तो यहाँ पे सिलिका की होती है। और ये उपजाऊ कैसी होती है, उपजाऊ कम होती है लेटराइट मिट्टी, ये अम्लीय है और खेती के लिए अच्छी नहीं मानी जाती आपकी, क्योंकि इसके अंदर सिलिका की कमी है। अगर आपसे पूछे लीचिंग प्रक्रिया किस मिट्टी से संबंधित है, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, तो आप कहोगे ये लीचिंग जो प्रक्रिया होगी उसमें होगी जहाँ पे वर्षा ज़्यादा होगी, और वर्षा ज़्यादा होती है आपकी पश्चिमी तट पर लेटराइट मिट्टी मिलती है वहाँ पे। मेघालय के अंदर कौन सी मिलती है, लेटराइट मिल, <coughs> मिट्टी मिलती है आपकी। तो इसको उपयोगी कैसे बनाएँगे, इसको उपयोगी कैसे बनाया जा सकता है, तो वर्षा जो है अधिक हो और पर्वतीय ढाल उच्च हो। और यहाँ पे जो है मसाले, अगर आपसे पूछे कि मसाले किस मिट्टी में उगते हैं, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, तो आपका सीधा सीधा आज जो है आसानी से आप मैप से समझ सकते हैं कि मसाले कहाँ मिलते हैं, आपके केरल में मिलते हैं और गोवा साइड में कुछ आपके मेवे मिलते हैं आपके, ठीक है। तो आप कह सकते हो वो किस साइड आएगा, तो वो आएगा आपका पश्चिमी तट पर। आप कह सकते हो कि मसाले मिलेंगे आपके लेटराइट मिट्टी में, ठीक है। ये कहाँ पे पाई जाती है, उष्णकटिबंधीय वर्षा प्रदेश में मानसूनी वर्षा होती है यहाँ पे। और अगर आपसे पूछे कि उष्णकटिबंधीय जो वर्षा वन होते हैं वहाँ पे कितनी वर्षा होती है, यहाँ पे 200 सेंटीमीटर से जो है ज़्यादा वर्षा होती है आपकी, ठीक है, हो गया। चलिए अब देख लेते हैं यहाँ पे आपका लवणीय मिट्टी या आपकी क्षारीय मिट्टी, ठीक है। तो इसको कहते हैं रेहे, उसर, कल्लर, थूर, चौपन, राथड़, इतने सारे नाम है इसके, देख लेना। लवणीय मिट्टी या क्षारीय मिट्टी आपकी, ठीक है। रेहे, उसर, कल्लर, थूर, चौपन, राथड़। उपजाऊ, तो उपजाऊ जो है उर्वर नहीं, जो उपजाऊ कैसे होगी, लवण है तो वहाँ पे अगर आपने देखा किसी खेत में ज़्यादा नमक छिड़क दिया जाए बहुत ज़्यादा तो वहाँ पे पूरा जल जाता है वो पूरा जो फसल होती है। तो ये जो है बंजर होती है, जीवाश्म जो है इसमें नहीं पाए जाते। स्थान आपका ये कच्छ की खाड़ी और आपका दलदली क्षेत्र और आपका जो है सुंदरवन वाला क्षेत्र यहाँ पे आपका। अब देख लेते हैं मरुस्थलीय मिट्टी या इसको कहते हैं रेतीली मिट्टी। इसमें कमी किस चीज़ की होती है, इसमें ह्यूमस की कमी होती है, ठीक है, जैविक पदार्थों की कमी होती है, नाइट्रोजन पदार्थ की कमी होती है, जल सोखने की क्षमता जो है सर्वाधिक होती है इसके अंदर।
ठीक है, ये कह सकते हो कि जल जो है बहुत जल्दी सोख लेती है ना, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे आपका जो है पर्वतीय, पर्वतीय या वनीय मिट्टी आपकी, तो इसको जो है लैंड स्लाइड के नाम से भी जाना जाता है पर्वतीय मिट्टी को। और ये कमज़ोर मिट्टी होती है, क्यों? क्योंकि वो आपने देखा है थोड़ी सी, जैसे मान लो जैसे उत्तराखंड के अंदर वर्षा होती है, ठीक है, वहाँ पे जो पहाड़ियाँ होती है ना, पहाड़ियाँ गिर जाती है वो आपकी। तो ये जो है अम्लीय आपकी, अम्लीय जो मिट्टी होती है उसका पीएच मान सात से कम होगा। ह्यूमस जो है इसके अंदर आपका ज़्यादा होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिएगा पर्वतों पे जो है पर्वतीय मिट्टी या वनीय मिट्टी, वनों के अंदर क्या होते हैं, पत्ते वगैरह होते हैं, वो जो है जैसी पेड़ पौधे गिरा देते हैं उसको, वहाँ पे जो है एक खाद वाली स्थिति हो जाती है, ठीक है। तो उसके अंदर क्या होता है, ह्यूमस आपके, ह्यूमस की मात्रा जो है ज़्यादा हो जाती है इसमें। इसके बाद देख लेते हैं आपके यहाँ पे पीट जैव या दलदली मिट्टी उच्च आर्द्रता के कारण जो है जैविक पदार्थों से भरपूर होती है और सड़ी वनस्पति जो है इसके अंदर होती है। क्योंकि दलदल के अंदर क्या होगा, दलदल के अंदर जैसे ही वहाँ पे मतलब दलदल हो रही है वहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ पे काफ़ी दिनों तक जब पानी भरा रहेगा ना तो वो सड़ जाता है और वहाँ पे जो कुछ पेड़ पौधे होंगे उसके बाद वो पत्तियाँ गिरा देंगे तो वहाँ पे वनस्पति क्या होगी, सड़ जाएगी यहाँ पे। तो सड़ी वनस्पति किससे संबंधित है, दलदली मिट्टी से संबंधित है। लीचिंग प्रक्रिया किससे संबंधित है, लेटराइट मिट्टी से संबंधित है। आप कहोगे कि जो है जलोढ़ मिट्टी कहाँ पे मिलती है, तो जलोढ़ मिट्टी आपकी उत्तर प्रदेश में, बिहार में, तमिलनाडु में, इन क्षेत्रों में मिलेगी। और आपसे पूछे कि आपकी जो लाल मिट्टी है कहाँ पे मिलेगी, तो आप कह सकते हो लाल मिट्टी वहाँ पे मिलती है जहाँ पे जो है खनन होता है आपका। खनन कहाँ पे होता है, झारखंड में होता है, छत्तीसगढ़ में होता है, उड़ीसा में होता है, तो यहाँ पे होता है इसमें। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, देखिए थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है लेकिन आज पूरा खत्म हो जाएगा ये आपका टॉपिक, ठीक है। देखो किसी का पीएच मान सात है और तो उसको कहते हैं उदासीन, किसी का पीएच मान सात से अधिक होगा उसको कहते हैं आपका क्षारीय, है ना, और किसी का पीएच मान सात से कम है तो उसको कहते हैं आपका अम्लीय। देखो यहाँ पे मिट्टी के ऊपर क्वेश्चन आते हैं कभी कभी आपका, मिट्टी मतलब किसी का पीएच मान सात है तो वो क्या होगा, उदासीन होगा, लेकिन पौधे की वृद्धि के लिए जो सहायक होता है छः से लेके सात पॉइंट पाँच तक जो है अच्छा माना जाता है। अगर कोई मिट्टी अम्लीय है तो उसको सही कैसे करेंगे, उसके अंदर चूना डाल देंगे। क्या डालेंगे उस मिट्टी के अंदर, चूना डाल दोगे, चूना डालने से वो मिट्टी सही हो जाएगी, ठीक है। अगर मिट्टी क्षारीय है तो उसके अंदर क्या डाला जाएगा, जिप्सम डाला जाएगा, तो मिट्टी क्या हो जाएगी, एक अच्छी हो जाएगी आपकी, ठीक है। चलिएगा बाकी यह जो आपकी अम्लीय मिट्टी है ये चाय बगानों के लिए लाभदायक होती है और क्षारीय मिट्टी जो है उत्तर प्रदेश में काफ़ी मात्रा में मिलती है आपकी। मृदा संरक्षण, ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मृदा संरक्षण, मृदा की उर्वरता जो है उसको बनाए रखना क्या है, मृदा संरक्षण है। अब यहाँ पे क्या है, जल, जलक्रांता क्या है, मृदा क्या है ये भाई जलक्रांता का मतलब ये है जहाँ जिस क्षेत्र में कोई खेत है उसमें पूरा पानी भर दे जाए ऊपर तक, पूरी फसल डूब जाए, तो क्या कैसी मिट्टी हो जाएगी वो, दलदली हो जाएगी ना, तो उसको कहते हैं जलक्रांता मृदा आपकी। ठीक है, चलिए इसके बाद आपका मृदा अवक्षय या अवकर्षण क्या है, मृदा की उर्वरता का जो ह्रास है वो मृदा अवक्षय है। ठीक है, या मृदा का पोषण स्तर गिर जाएगा, ये उसके अंदर खनिज वगैरह वो नष्ट हो जाना। इसके बाद मृदा क्षरण या अपरदन या सोइल इरोजन, इसको क्या, ये मतलब कटाव इसको बोलते हैं। अगर सीधा सिंपल भाषा में कहें कि मृदा का अपरदन क्या, मिट्टी का कटाव। ये कैसे हो सकता है, कई तरीके से हो सकता है आपका, जल द्वारा भी और वायु द्वारा भी आपका। लेकिन ये यहाँ पे देख लेते हैं पहले जल द्वारा, और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, छोटे छोटे पॉइंट है, ये आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं आपके। देखो यहाँ पे जो मृदा अपरदन है इसी को जो है सीट कटाव भी बोला जाता है। एग्जाम में पूछा जाता है कई बार कि मृदा की ऊपरी परत जो है बहकर, जो जल द्वारा बहकर नष्ट हो गई, उसको क्या कहते हैं, गली कटाव या सीट कटाव। तो ऊपरी परत है ना, तो उसको कहते हैं सीट कटाव। अब देखिएगा आप सीट पे बैठते हैं तो उसकी ऊपरी परत पे ही तो बैठते हैं ना, सीट की, कुर्सी की ऊपरी परत होगी, तो अगर ऊपरी परत बह रही है उसको कहेंगे हम सीट कटाव। इसे किसान की मौत भी कहते हैं। सर्वाधिक जो है उर्वरता क्षमता इसकी नष्ट होगी, क्योंकि ऊपरी परत ही अगर आप खेत की हटा दोगे तो उसके अंदर तो नीचे मिट्टी में इतना क्षमता थोड़ा ही ना होती है जितनी ऊपर होती है। इसके बाद देख लेते हैं आपका अवनली का अपरदन, या इसको कहते हैं गली कटाव। गली कटाव। अब देखिएगा अवनली का नली, नाली। अब नाली क्या होती है, नाली होती है, नाली कैसी होती है, आपने देखा है कि जिसके घर के बाहर से वो गुजरती है, कैसी होती है वो, मतलब एक ऐसा आकार होता है ना उसका, ऐसा आकार होता है, मतलब यहाँ को जा रहा है तो ये कैसा आकार हो गया, ये यू आकार का हो गया, वी आकार का हो गया। ठीक है, इसी को गली, इसी को गली भी तो कैसे कहते हैं, गली जैसी, गली भी तो ऐसी होती है ऐसी। ठीक है, चलिए गड्ढेदार। तो यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आपका अवनली का नहीं पूछेगा, गली कटाव पूछेगा। गली कटाव क्या है, तो यहाँ पे जल द्वारा जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जब जल बहता है तो वो गड्ढे के रूप एक ले लेता है। ठीक है, चलिए इसके बाद भूमि विघटन, पेटिका अपरदन, सरिता तट और ये भूस्खलन है, हिमानी है, सागर, ये, ये देख लेना। बाकी दो मोस्ट इंपोर्टेंट थे, परत अपरदन और अवनलिका अपरदन। इसके बाद वायु क्षरण क्या है, वायु द्वारा कटाव, यानी कि जब हवा तेज चलती है तो उससे भी मिट्टी कटती है। ये कहाँ पे कटती है, तो ये कटती है एक तरीके से अगर देखा जाए तो ये आपका ये राजस्थान का जो एरिया ना वहाँ पे ज़्यादा ये प्रक्रिया होती है, या अफ्रीका का जो मरुस्थलीय एरिया है वहाँ पे होती है, चीन के अंदर भी आपका होती है कुछ क्षेत्र में आपका, ठीक है। तो प्रथम स्थान भारत के अंदर पश्चिमी एवं उत्तरी राजस्थान, डायरेक्ट वही आपका हरियाणा का गुड़गांव या रोहतक क्षेत्र आपका, तो हरियाणा भी तो आपका राजस्थान से ऊपर है ना, तो वो हो जाएगा। सिंचाई के साधन, देखो आपसे पूछेगा सिंचाई के साधन तो बहुत तरीके के हैं, लेकिन आपसे पूछेगा नहर द्वारा सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ पे होती है, तो आप कहोगे इसको पंजाब के अंदर, क्योंकि पंजाब के अंदर बहुत सारी नदियाँ हैं, इसलिए वहाँ पे जो है नदियों द्वारा क्या होती है, सिंचाई होती है। अगर आपसे पूछे कि तालाब द्वारा सर्वाधिक जो सिंचाई होती है कहाँ होती है, तमिलनाडु के अंदर, दक्षिण भारत में आपका। टी, टी से बना सकते हो ना तालाब, टी ए एल ए बी तालाब, और टी से क्या बनेगा, टी से तमिलनाडु, आसानी से याद रख सकते हैं इसको भी। इसके बाद आपका नलकूप व कुओं द्वारा सर्वाधिक जो सिंचाई होती है कहाँ पे होती है, वो होती है उत्तर प्रदेश के अंदर। नलकूप क्या है, ये जो समरसेबल, ये बिजली, ये ट्यूबवेल जो होती है उसी को नलकूप बोलते हैं आपका, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे देख लेते हैं यहाँ पे इंदिरा गांधी नहर, ये कहाँ पे, राजस्थान के अंदर है। ये कितने किलोमीटर की, 650 किलोमीटर की। भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर है कौन सी, इंदिरा गांधी नहर राजस्थान की। हरी के बांध से निकलती है और पानी जो है सतलज और व्यास नदी से ये अपना जो है लेती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो कंप्लीट हो चुका है और आपको प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे जो है कुछ क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, आप सभी को आंसर करना है। सबसे पहले आपके लिए क्वेश्चन है कि आपका मेघालय में कौन सी मिट्टी मिलती है, किस प्रकार की मिट्टी मिलती है, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी। आपके लिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे दो यहाँ पे आपको बताना है कि आईसीएआर ने कितने प्रकार की मिट्टी बताई है आपकी, दो, चार, दस या आपका आठ प्रकार की। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका तीन, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। मृदा की ऊपरी परत का कट जाना जल द्वारा, उसको क्या कहते हैं, सीट कटाव या आपका गली कटाव। आपको आंसर करना है। क्वेश्चन तीन हो गए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे चार भी नोट करिएगा आप, उसमें आपको बताना है कि तालाब द्वारा सिंचाई सर्वाधिक किस राज्य में होती है? आपको आंसर करना है एमपी के अंदर, यूपी के अंदर, या आपका कर्नाटक के अंदर, या आपका तमिलनाडु के अंदर। क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपको पाँच नोट करना है कि जहाँ खनन होता है वहाँ पे किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। आपके लिए ऑप्शन इसमें आपका जलोढ़ मिट्टी, नंबर दो आपकी लाल मिट्टी, नंबर तीन आपकी काली मिट्टी और नंबर चार आपका यहाँ पे पर्वतीय मिट्टी आपकी। तो आपके लिए पाँच क्वेश्चन हो गए प्रैक्टिस के लिए और मुझे आशा है कि पूरा आपका ये बहुत अच्छे से टॉपिक कवर हो गया और इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम ग्रुप से उठा लीजिएगा और इतना ही आपका नोट्स है, पूरा टॉपिक फिनिश हो गया। इसको अच्छे से लिखिएगा और दो तीन बार इसको जो है रिवीजन कर लीजिएगा बस।